इन्परमेशन मिला है कि जल्दी अभी तर्ड लिष्ट अनोंस हो जाएगा कब तक तीन अवर चार तारिक के अंदर हो जाएगा आपका मालूम होगा डाकुमेंट टेरिफिकेशन रिपोर्ट करने का समय कल का आकिर देटे बोला जा रहा है तीस मतलबू तीस सू एप्रल का लाश्ट डेट है इसके बाद दो तीन दिन के अंदर रूर तर्ड लिष्ट आ जाएगा कितना पोश्ट सोला अजार से अधिक जीडियस पोश्टों का अभी भी बरना है अभी तक 24,000 लोग रिपोर्ट किया है वाद 16,000 से अधिक लोगों का ये अभी अगली तर्ड लिष्ट में आएगा दमी देख की तीन चार के अंदर रूर तर्ड लिष्ट आ जाएगा यही 16,000 पोश्टों का जादा पोश्टों का दुबारा हा रहा है अभी साथ यो सोशेल मीडिय में क्या बोल रहा है कुछ उमें पिछली वीडियो में भी यही बताये था कोई लोग आप लोग वीडियो नहीं देख रहा है आपका लिष्ट में आया है इसका मुताबिक आप क्या आनलाइन में अप्लेक किया है यही डाकुमेंट का लेके डाकुमेंट वेरिपकेशन कराना है कुछ दो तीन चार सरकल के लिए दो दिन नूँ एडिट करने के दिया था बागी सरकलों में नहीं दिया था इसके कारण भी कुछ लोग का तकलिप हो रहा है यह लोग भी चालेंज वोगरा कर रहा है तुकि 16,000 से ज़्यादा पोश्ट आ रहा है दुबारा पोर्थ लिष्ट भी आएगा यदि यह की बश्ट नहीं बरेगा यह प्रोसस कब तक चलेगा 30 जून तक यह सिंसिला चलेगा कितना लोग अभी पहले लिष्ट में आया रिपोर्ट किया इसमें चल जाएगा इसमें अगली पोर्थ लिष्ट में पिप लिष्ट में इस तरह दे सकता तोड़ा पेशंस से देखो बहुत लोग मेसेज़स उनका देखता नहीं है कुछ लोग कोई वीडियो का पूरा देखता नहीं है यह यराबिरी में चलके रिजेक्ट करके आ रहा है इसके आप लोग डाकुमेंट का तयारी रखो परसेंटेज है परसेंटेज में इस बार तोड़ा अलका नीचे उतरेगा यही मैं पहले बोलो बीवो बीवो से अपरक रहेगा यह आप लोग कलास में अंतक बने रहें और किसी भी तरह का कोई भी आप लोगों को जीडियेस की रिलिटेट कोई भी फ्रस्षन हो तो आप लोग कोमेंट ओपेंड है वहाँ से आप लोग कर सकते हैं तो सबसे पहले जानते हैं विस्तार से कि जीडियेस में आप लोगों का जो है सलेक्षन जो है वो किस बेसिस पे हो रहे हैं और बहुत से ऐसे अनिकी कोमेंट कर रहे हैं जो कि ए स्टुडेन की हम लोगों का 80% है 90% है और तब पर भी हम लोगों का सेलेक्षन नहीं हो रहा है तो सारे चीज़ पे आज की इस वीडियो में बात करेंगे तो आप लोग आन तक बने रहें और यदि चैनल पे पली बार आएं तो चैनल को जरूर आप लोग सब्सक्राइब कर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर लें तो चलिए देखते हैं सबसे पहले जानेगे की आप लोग का इससे जो फ़र्स्ट मेरिट लिस जारी हुए उन पे भी थोड़ा बात कर लेते हैं फ़र्स्ट मेरिट लिस जारी हुआ हुआ जो उसमें आप लोग का जो cut up 99 से 100% रहा और उसमें बात करें selection की तो selection जो हुआ उसमें total post की बात करें तो आप लोगों का 40,000 से plus total post था और उसमें अनिकी 30% से भी अनिकी documents verification के लिए student नहीं पहुँचे और जिसके कारण जो है second marriage list में बहुत ज़्यादा आने की student को देखने के लिए मिला और post भी ज़्यादा हुआ और second marriage list में लगवग जो है 26,000 post बचे हुए थे और उन पोस्टों में से second marriage list जारी भी हुआ और उसमें cut up की बात करें highest cut up और low cut up की बात करें highest जो है आप लोगों का वो 98 ये और low post की बात करें 80% से उपर student को भी उठाये है और बात आती है कि 80% का हो रहा है लेकिन 90% वालों का क्यों नहीं हो रहा है selection selection इस base पे नहीं हो रहा है selection आपका division और circle पे depend कर रहा है कि उस division का cut up कितना जा रहा है अमान के चलिए आप लोगों का division में जिस division से आप लोग form फिल किये हैं वहां का high cut up 95 जा रहा है और आप लोगों का उसमें 90 है तो बताए ये किस basis पे आपका selection होगा तो वहां पे 95 वाला का selection होगा कि 90 का selection होगा तो ये तो नहीं होगा इसी के कारण आप लोगों का selection नहीं हो रहा है और अभी जो third merit list जारी होगा जैसा कि GDS के मास सजीब SS महादेवे सर ने उन्होंने खुद बताए है इससे पहले दो दिन कि आप लोगों का जो है second merit list जारी होए और second merit list का बता दे documents verification का कारी जो है वो last जो है 30 अपरिल तक रखे गे थे और ये कारी भी कत्म हो चुके है अब आप लोगों का जो माई का first week में किसी भी समय 3 या 4 माई को तो बताए थे लेकिन first week के किसी भी समय आप लोगों का जारी कर सकते हैं अनिकी third merit list और third merit list में भी आप लोगों का लगवग जो है पंदरो हजार पोस्ट पे देखने के लिए मिलेगा और धीरे धीरे जो आए अब आप लोगों का cut up जो है वो down हो रहे हैं और इस waste पे आने की आप लोग का भी selection होने की समभवना है कि अब जो है cut up थोड़ा कम हो रहा है और आप लोग का अभी जो है third merit list जारी होने के बाद आप लोग का fourth और fifth merit list भी जारी कर सकते हैं बात आती है कि आप लोग का seat जो है अगर बच रहा है तो fourth merit list तो जारी होवे करेंगे साथ ही साथ fifth merit list भी जारी होने की संबबना है और ये depend करती है कि seat कितने बचे हुए हैं और आप लोगों का भी selection होगा और यदि आप लोगों का percentage आने की अच्छा है तो जरूर selection होगा और आज का कुछ यही update था और बहुत से comment अभी भी पड़े हुए हैं आने की 60, 70 75, 80 इन सभी का बहुत का comment है कि हम लोगों का selection होगा की नहीं होगा दिखिए selection जो है ये cut up के अनुसार हो रहे हैं और जिनका cut up high होगा तो उनी का selection होगा और इसके बाकी जितने के हैं उनका selection होने की संबबना नहीं है क्योंकि ये cut up के अनुसार selection हो रहे हैं और पहले भी से पहले के class में भी बताएं कि आप लोगों का यदि percentage बढ़िया है तभी selection होगा अगर otherwise नहीं होगा और आप लोग सिर्फ form फिल किये हैं तो कोई बात नहीं है कि इजाम वेस पे तो नहीं है कि आप लोग महिनत करके और अगले बार या तो फिर से इजाम दे के आप लोग percentage अपना improve कर सकते हैं और आप लोग का क्या राय है कि GDS या भारतिय डागवाब को इस पे सोचना चाहिए कि इजाम होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए तो आप लोग अपना राय जरूर comment में रखें और इसी तरह के update के साथ आज का class को यहीं पे end करते हैं मिलते हैं अगले class में तब तक के लिए जय है